दोस्तों, जो कल ये मैच खेला जाएगा SRH और RCB के बीच, दोस्तों ये टी ट्वेंटी का पैंसठवां मैच है जो कि कल 18 तारीख को खेला जाएगा। दोस्तों अगर आपको कल के मैच में अच्छा खासा पैसा विन करना है, ग्रैंड लीग जीतने के चांस को बढ़ाना चाहते हैं, तो आज इस वीडियो को पूरा ज़रूर देख लें, क्योंकि दोस्तों ये वीडियो मैं आपको ऐसे ही नहीं बना रहा हूँ। मैंने हर प्लेयर के बारे में पूरा जानकारी लिया, हर प्लेयर के बारे में जाना, हर प्लेयर के बैकग्राउंड के बारे में जाना, तब जाके ये जानकारी आपको दे रहा हूँ। पूरा एनालिसिस करके ये वीडियो बना रहा हूँ। हर प्लेयर के बारे में आपको बताऊँगा कि आपको किस प्लेयर को अपने टीम में पिक करना है, किस प्लेयर को अपने टीम में पिक नहीं करना है, कल के मैच में कौन सा प्लेयर अच्छा परफॉर्म करने वाला है, कौन सा प्लेयर आपको अपने टीम में रखना है, सब कुछ बताऊंगा। तो बने रहे इस वीडियो को लास्ट तक, और जानकारी अच्छी लगे तो कृपया करके वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और इस टाइप की वीडियो देखने के लिए अपने मोबाइल पर सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना। तो दोस्तों चलिए अब आपको आगे बताते हैं कि आपको अपने टीम में कौन-कौन से प्लेयर को पिक करना है, कौन-कौन से प्लेयर को पिक नहीं करना है। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको हैदराबाद की टीम की तरफ से कौन-कौन से प्लेयर को पिक करना है, और फिर उसके बाद बताऊंगा कि आपको बेंगलोर की तरफ से कौन-कौन से प्लेयर को अपने टीम में पिक करना है। तो दोस्तों चलिए अब आपको बताते हैं कि हैदराबाद की तरफ से आपको किसको किसको अपने टीम में पिक करना है। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं विकेट कीपर में दो ऑप्शन अवेलेबल है, हेनरिक क्लासन और दूसरे नंबर पे अनमोल प्रीत सिंह, जो कि सब्स्टिट्यूट में रहेंगे। तो आपको अनमोल प्रीत सिंह को छोड़ देना है। विकेट कीपर से आपको केवल हेनरिक क्लासन को अपने टीम में पिक करना है हैदराबाद की तरफ से, ठीक है। अब चलिए बैटिंग से आपको बताते हैं कि हैदराबाद की तरफ से आपको बैटिंग वाले सेक्शन से किसको पिक करना है। बैटिंग से मैं आपको बता दूं, बैटिंग में आप देख सकते हैं कि राहुल त्रिपाठी हैं और अभिषेक शर्मा। दोस्तों एक प्लेयर के बारे में और मैं आपको बताना चाहूँगा, मयंक अग्रवाल। अगर कल के मैच में ये खेलते हैं तो आपको राहुल त्रिपाठी की जगह पे मयंक अग्रवाल को अपने टीम में जरूर पिक करना, ठीक है। लाइनअप आने के बाद, अगर टीम अनाउंस होने के बाद मयंक अग्रवाल आते हैं तो आपको मयंक अग्रवाल को अपने टीम में जरूर पिक करना है। मयंक अग्रवाल नहीं खेलते हैं कल के मैच में तो आपको किसको पिक करना है, राहुल त्रिपाठी को हैदराबाद की तरफ से और अभिषेक शर्मा को, क्यों ना कुछ अच्छा पॉइंट दे सकते हैं, ठीक है। तो आपको राहुल त्रिपाठी और अभिषेक शर्मा को अपने टीम में पिक करना है हैदराबाद की तरफ से, ठीक है। अब चलिए ऑलराउंडर से बताते हैं कि आपको हैदराबाद की तरफ से ऑलराउंडर वाले सेक्शन से किसको पिक करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं ऑलराउंडर में यहाँ पे आप देख सकते हैं एडन मर्करम और और मार्को जेनसन। दो ऑप्शन अवेलेबल है। तो आपको क्या करना है कि हैदराबाद की तरफ से एडन मार्क्रम और मार्को जेनसन को अपने टीम में पिक कर लेना है, ठीक है, आग बंद करके, क्योंकि दोस्तों कल के मैच में ये दोनों प्लेयर आपको अच्छा पॉइंट दे सकते हैं। दो प्लेयर ये हो गए ऑलराउंडर से और दो प्लेयर बैटिंग में हो गए और एक प्लेयर हो गए विकेट कीपर में। टोटल पाँच टोटल पाँच टोटल पाँच प्लेयर हो गए, टोटल पाँच प्लेयर हो गए हैदराबाद की तरफ से। अब चलिए आपको आगे बताते हैं, अब चलिए आपको आगे बताते हैं कि आपको बॉलिंग वाले सेक्शन से हैदराबाद की तरफ से किसको पिक करना है। दोस्तों हैदराबाद की तरफ से आपको भुवनेश्वर कुमार को अपने टीम में ज़रूर पिक करना है, ठीक है, पहला नंबर ये है। और दूसरे नंबर पे टी नटराजन, टी नटराजन को भी आप अपने टीम में जगह दे सकते हैं, क्योंकि टी नटराजन भी एक अच्छा बॉलर, एक अच्छा बॉलर हैं और एक दो विकेट आपको निकाल के दे सकते हैं कल के मैच में। तो टोटल सात प्लेयर हो गए हैदराबाद की तरफ से। इन सातों प्लेयर को पिक करके आपको दिखा देता हूँ फिर। दोस्तों ये सात प्लेयर मैं हैदराबाद की तरफ से आपको लेने के लिए क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों हैदराबाद हैदराबाद की टीम थोड़ा स्ट्रॉन्ग है, इसलिए मैं आपको सात प्लेयर हैदराबाद की तरफ से लेने के लिए कह रहा हूँ। अब बचे चार प्लेयर, वो चार प्लेयर आपको बेंगलोर की तरफ से लेना है। वो चार प्लेयर कौन से हैं मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं बेंगलोर की तरफ से विकेट कीपर में दिनेश कार्तिक पाँचवें नंबर पे बैटिंग करेंगे, तो आप दिनेश कार्तिक को ड्रॉप कर सकते हैं, हेनरिक क्लासेन को ही रहने दें और बैटिंग वाले सेक्शन में चलते हैं। दोस्तों बैटिंग वाले सेक्शन में तीन ऑप्शन अवेलेबल हैं। पहला Virat Kohli, Faf du Plessis, Abdul Samad. Abdul Samad को आप छोड़ सकते हैं बेंगलोर की तरफ से। बेंगलोर की तरफ से बैटिंग वाले सेक्शन से आप केवल एफ डु प्लेसेस को ही अपने टीम में पिक करें। अगर दो टीम बना रहे हैं, दो टीम बनाना चाहते हैं तो अपने एक टीम में विराट कोहली को भी रख लेना है, ठीक है। ये दोनों ओपनिंग करेंगे, विराट कोहली और एफ डु प्लेसेस। तो आपको दोनों प्लेयर को, दोनों ओपनर को एक साथ एक टीम में नहीं रखना है।
इसके लिए आपको दो टीम बनाना होगा। एक टीम में आपको रखना है विराट कोहली को और एक टीम में रखना है एफ डु प्लेसिस को, ठीक है, बैटिंग वाले सेक्शन से। और ऑलराउंडर से आपको ग्लेन मैक्सवेल को तो हंड्रेड परसेंट रखना ही रखना है। मिचेल ब्रेसवेल को अपने टीम में पिक कर लेना है। दोस्तों ये होगा टोटल तीन प्लेयर बेंगलोर की तरफ से और एक प्लेयर आपको रखना है बॉलिंग में। बेंगलोर की तरफ से एक प्लेयर आपको रखना है बॉलिंग से। दोस्तों बेंगलोर की तरफ से आपको बॉलिंग में रखना है हर्षद पटेल को। अगर आप दो टीम बना रहे हैं तो एक टीम में आपको मोहम्मद सिराज को भी रख लेना अपने टीम में। तो दोस्तों ये हो गई फाइनल टीम। मैं आपको पिक करके दिखा देता हूँ सारे प्लेयर को। हेनरिक क्लासेन और बैटिंग में आ गए Faf du Plessis, Rahul Tripathi, Abhishek Sharma, Glenn Maxwell, Aiden Markram, Marco Jansen, Mitchell Bracewell, Harshal Patel, Bhuvneshwar Kumar और टी नटराजन। ये हमारी हो गई फाइनल टीम। दोस्तों अगर आप इस टीम को लगाना चाहते हैं तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप इस टीम में कैप्टन और वाइस कैप्टन किसको बनाएंगे। कैप्टन और वाइस कैप्टन किसको बनाएंगे इसके बारे में बता देता हूं। दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हैं 43% लोग एफ डु प्लेसिस को अपने टीम में कैप्टन बना रहे हैं। तो आपको ऐसी गलती नहीं करनी है, ठीक है। अगर आपको ग्रैंड लीग जीतना है, अगर आपको ग्रैंड लीग जीतना है, ग्रैंड लीग में वन रैंक लाना है तो आपको रिस्क लेके ही खेलना है। जब तक आप रिस्क लेके नहीं खेलेंगे तब तक आप ग्रैंड लीग नहीं जीत पाएंगे। तो दोस्तों आपको रिस्क क्या लेना है, कौन से प्लेयर को आपको कैप्टन बनाना है, मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों आपको कैप्टन बनाना है एडन मार्करम को, जो कि ऑलराउंडर में है हैदराबाद के तरफ से। और वाइस कैप्टन आपको बनाना है मिचेल ब्रेसवेल को, ठीक है। अगर आप दो टीम बना रहे हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं कि एक टीम में ग्लेन मैक्सवेल को कैप्टन बना सकते हैं और मार्को जेनसन को वाइस कैप्टन दे सकते हैं। ये हो गया कैप्टन और वाइस कैप्टन सेलेक्ट किसको करें। तो इस तरीके से आप अपना टीम बना सकते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन किसको बनाना है ये भी हमने आपको बता दिया। ये हो गई हमारी फाइनल टीम, इसका प्रीव्यू आप देख लें। इस टीम को आप लगा सकते हैं। इस टीम से आप कल के मैच में कुछ ना कुछ ज़रूर विन करेंगे, ये मेरी गारंटी है।